हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Kanguva Movie के बारे में। दोस्तों, साउथ सुपरस्टार Suriya की अपकमिंग फिल्म Kanguva का जब से ऐलान हुआ है तभी से फैंस इस फिल्म को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं। ऐसे में फैंस इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। ऐसे में मेकर्स ने फिल्म को रिलीज करने का ऐलान कर दिया है। जी हाँ, बहुत जल्द आपको ये फिल्म सिनेमाघर में देखने को मिलेगी, लेकिन फिल्म रिलीज से पहले हम आपको इस फिल्म की कहानी के बारे में बताने जा रहे हैं। तो आइए जानते हैं क्या है Kanguva की कहानी। दोस्तों, Kanguva की कहानी एक ऐसे योद्धा के बारे में है जो अपने गुट को बचाने के लिए एक हैवान के सामने लड़ता है। फिल्म की कहानी 700 से लेकर 2023 तक दो-दो अलग-अलग कालखंडों पर आधारित है। 500 साल की यात्रा में उस हीरो का काम एक मिशन को पूरा करना है। सोमवार को फिल्म का धमाकेदार ट्रेलर भी रिलीज हो गया है। दोस्तों, फिल्म की स्टार कास्ट पर बात करें तो फिल्म में Suriya के अलावा Bobby Deol और एक्ट्रेस Disha Patani मुख्य भूमिका में नजर आने वाली है। इस फिल्म को लेकर फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड नजर आ रहे हैं। फिलहाल फिल्म रिलीज डेट 14 नवंबर 2024 को रिलीज होगी। दोस्तों, फिल्म Kanguva में Bobby Deol खलनायक की भूमिका में है और अभिनेता Suriya ने एक ऐसे वीर योद्धा का किरदार निभाया है जो 100 साल बाद फिर अपने रंग में है। फिल्म दो अलग-अलग कालखंडों की कहानी कहती है और इन कालखंडों को पर्दे पर वास्तविक बनाने के लिए इसके निर्माताओं ने फिल्म की शूटिंग दुनिया भर की रियल लोकेशंस पर की है। यूरोप, थाईलैंड और श्रीलंका की कई आकर्षक जगहों पर फिल्म की शूटिंग तो की ही गई है। फिल्म निर्माताओं ने इस फिल्म के लिए देश में कई ऐसी जगहें खोज निकाली जिन्हें पर्दे पर देखना एक अलग ही अनुभव होगा। दोस्तों, जानकारी के मुताबिक करीब 350 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म के कुछ अहम हिस्से चेन्नई के पास और कुछ हिस्से पुदुचेरी में भी फिल्माए गए हैं। लेकिन फिल्म का एक शानदार सीक्वेंस फिल्माने के लिए फिल्म Kanguva के निर्देशक शिवा ने केरल में कोडाईकनाल के जंगलों को चुना और यहाँ Suriya के साथ एक महत्वपूर्ण सीन फिल्माया गया। फिल्म के दृश्यों को वास्तविक बनाने के लिए इसके निर्माताओं ने सिनेमा की आधुनिकतम तकनीकों का इस्तेमाल किया है। ऐसी इंटरेस्टेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।